नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल mr sb classes पर। दोस्तों, HTET और ctet से जुड़ी बड़ी जानकारी आज के न्यूज़पेपर में आई हुई है कि दोनों की जो डेट है, एग्जाम डेट, वो एक ही दिन की रख दी गई है, जिससे अभ्यर्थी जो है परेशान हो गए हैं और असमंजस में हैं। इससे जुड़ी दो तीन काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी आई हुई हैं। इस वीडियो में दोनों पर, दोनों तीनों महत्वपूर्ण जानकारियों पर बात करेंगे। आगे बढ़ने से पहले रिक्वेस्ट है, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए कि भिवानी से जो खबर है, इसे सात साल तक HTET सर्टिफिकेट की मान्यता का प्रभाव कहें या HTET पास कर चुके अभ्यर्थियों में सर्टिफिकेट की जीवन भर की वैधता होने की उम्मीद कहें। इस बार अब तक मात्र महज पैंतीस हज़ार अभ्यर्थियों ने ही HTET परीक्षा के लिए आवेदन किया है। तो आप सोच सकते हो, जहां ढाई लाख तीन लाख आवेदन आते थे, इस बार सिर्फ पैंतीस हज़ार बच्चों ने ही आवेदन किया है अब तक, और जबकि कल की ही लास्ट डेट बताई जा रही है। जबकि औसतन हर साल ढाई से तीन लाख, साढ़े तीन लाख तक अभ्यर्थी परीक्षा के लिए आवेदन करते थे। हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड अठारह और उन्नीस दिसंबर को HTET परीक्षा की तैयारियों में जुटा है। हरियाणा दिसंबर, हरियाणा यहाँ पर अठारह दिसंबर को ही ctet परीक्षा है। ऐसे में अभ्यर्थी असमंजस में हैं, कौन सी परीक्षा दें और कौन सी नहीं दें। बोर्ड अधिकारियों के संज्ञान में भी यह मामला है, जिसके बाद बोर्ड अधिकारी अब सीबीएसई को पत्र लिख रहे हैं कि ctet की परीक्षा तिथि बदली जाए। यह ऑनलाइन परीक्षा है तो ctet को बदलवाने की कोशिश कर रहे हैं। HTET की परीक्षा अठारह उन्नीस को है, जबकि ctet की भी अठारह को ही है। तो सबसे जो बड़ी बात यहाँ पर निकल कर आ रही है, क्या कारण है इतने कम अभ्यर्थियों अभ्यर्थियों के फार्म भरने का। यहाँ पर देखिए क्या कहा है प्रोफेसर जगबीर सिंह ने, चेयरमैन साहब ने। HTET परीक्षा के लिए आवेदन की अंतिम तिथि 25 नवंबर तय है। परीक्षा 18 और 19 दिसंबर को होगी। अभी तक सिर्फ सर्टिफिकेट की वैधता लाइफ टाइम की नहीं हुई है। तो सबसे बड़ी बात यह है, जो बच्चे लाइफ टाइम की वैधता सोचकर बैठ गए हैं और HTET का फॉर्म अप्लाई नहीं करते हैं, उनके लिए ये बड़ी खबर है कि अब तक लाइफ टाइम की नहीं हुई है। HTET सर्टिफिकेट की वैधता सात वर्ष की है, ctet की भी यही है। ऐसे में अभ्यर्थी किसी असमंजस में न रहें और HTET परीक्षा के लिए आवेदन करें। आप देख सकते हो चेयरमैन साहब का ये बयान है। ठीक है, यहाँ पर आप देखिए पूरी डिटेल दे रखी है। यहाँ भी पिछले नौ दिनों में महज पैंतीस हज़ार ही आवेदन होने पर अब बोर्ड अधिकारियों ने युवाओं से अपील की है कि वे किसी बहकावे में या सर्टिफिकेट की वैधता उम्र भर होने की उम्मीद के बजाय परीक्षा के लिए आवेदन करें। अगर वैधता उम्र भर के लिए भी होगी तो घोषणा की तिथि से होगी, न कि पीछे की तिथि से। यानी कि जब घोषणा करेंगे तब से लागू होगी, पिछली तिथि से नहीं होगी, ये बात कही गई है। वैधता लाइफ टाइम होने संबंधी अभी तक कोई घोषणा सरकार ने नहीं की है। हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड HTET अध्यापक पात्रता परीक्षा जिसको कहते हैं 2021 की तैयारियों में जुटा हुआ है। 25 नवंबर HTET परीक्षा के लिए आवेदन की अंतिम तिथि है। बोर्ड तीन शिफ्ट टीजीटी, पीजीटी और पीआरटी में परीक्षा लेता है। औसतन हर साल ढाई लाख से साढ़े तीन लाख आवेदन आते हैं। हरियाणा में शिक्षकों की भर्ती के लिए HTET पास होना अनिवार्य है। बोर्ड ने HTET दो इक्कीस के लिए पंद्रह नवंबर से ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया शुरू की है और पच्चीस नवंबर तक चलेगी। ऐसे में इस बार नौ दिन में महज पैंतीस हज़ार ही आवेदन जो है बोर्ड की वेबसाइट पर आए हैं, जो चिंता बढ़ाने वाली है बातें हैं। हालांकि कम आवेदनों के चलते और अन्य तकनीकी कारणों के चलते आवेदन की तिथि बढ़ाई जा सकती है, लेकिन अभी तक अधिकारियों ने इस, इस पर कोई अंतिम फैसला नहीं लिया है। मात्र पैंतीस हज़ार बच्चों ने आवेदन किया अब तक, और कल की ही लास्ट डेट आप सोच सकते हो, कोई इंटरेस्ट बच्चे नहीं दिखा रहे हैं। यहाँ पर देखिए अठारह और उन्नीस दिसंबर को प्रस्तावित है स्टेट परीक्षा, सी टेट परीक्षा की तिथि बदलने के लिए लेटर जारी किया गया है। ठीक है, तो जो परेशानी है उसको तो दूर हो जाएगी, वो तो डेट को तो आगे पीछे चलो कर लेंगे, लेकिन सबसे बड़ी बात जो है इंटरेस्ट ही नहीं ले रहे बच्चे, मात्र पैंतीस हज़ार कोई भी वैल्यू नहीं रखते ढाई तीन लाख बच्चों के सामने। तो ये खबर थी आप लोगों के लिए, तो अपनी तैयारी लगातार बनाए रखिए, बिल्कुल नज़दीक है एग्जाम। ठीक है, अगर आप भी चाहते हैं एजुकेशन से जुड़ी सभी प्रकार की खबरें तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। Thank you very much.